नमस्कार, जेड न्यूज डिजिटल मीडिया से मैं Pankaj Kumar, daily news analysis DNA में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, daily news analysis प्रोग्राम में दैनिक अखबारों के मुख्य मुख्य खबरें एवं संपादकीय पेज का सारांश होता है। तो आइए नजर डालते हैं आज तारीख 27 नवंबर 2019 के दैनिक अखबारों की। उद्धव maharashtra के नए सीएम, राज्यपाल ने ठाकरे को बनाया सीएम तथा 3 दिसंबर तक बहुमत साबित करने को कहा। फिर पलटीबाजी, फ्लोर टेस्ट से पहले फडणवीस और अजीत का इस्तीफा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पलटीबाजी, जिसमें कोर्ट ने कहा मुख्यमंत्री के पास बहुमत है कि नहीं यह पता लगाने के लिए जल्दी से जल्दी बहुमत परीक्षण कराना जरूरी है। अदालत ने बहुमत परीक्षण की प्रक्रिया तय करते हुए कहा कि तत्काल प्रोटम स्पीकर नियुक्त किया जाए। अखिल भारतीय पुलिस साइंस कांग्रेस कल से आयोजित होगा, जिसमें 28 को पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर डॉक्टर किरण बेदी करेंगी उद्घाटन। 29 को समापन समारोह में मौजूद रहेंगे गृह मंत्री अमित शाह भी। सुन्नी वक्फ बोर्ड नहीं दायर करेगा पुनर्विचार याचिका, जिसमें 5 एकड़ जमीन पर नहीं की गई चर्चा, सदस्यों ने मांगा और वक्त। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इससे नहीं रखा इत्तेफाक। उलमा बोले सुन्नी वक्फ बोर्ड खुद मुख्तार इदारा है, वह इलेक्टेड बॉडी है, बोर्ड का अधिकार है कि वह फैसला ले कि उसको पुनर्विचार याचिका दाखिल करनी है या नहीं। वहीं बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के संयोजक ने कहा सुन्नी वक्फ बोर्ड पुनर्विचार याचिका दाखिल नहीं करना चाहती है और नहीं करे, और अगर एक भी पक्षकार पुनर्विचार याचिका दाखिल करने के पक्ष में है तो भारतीय संविधान उसे पूरा अधिकार देता है। प्रधानमंत्री ने कर्तव्यों की दिलाई याद, लोकतंत्र के प्रति आस्था बनाए रखने के लिए जताया आभार। कहा 70 सालों में और समृद्ध व सशक्त हुआ लोकतंत्र। भड़काने को हो रहा था प्रयास, इसलिए इंटरनेट पर पाबंदी थी। जम्मू कश्मीर प्रशासन की ओर से एसजी ने सुप्रीम कोर्ट में दी दलील। सामान्य स्नातकों को भी विश्वविद्यालय बनाएंगे हुनरमंद। यूजीसी ने गैर तकनीकी छात्रों के लिए तैयार किया जीवन कौशल के नाम से पाठ्यक्रम। पीएफ घोटाले के दोषियों से वसूलेंगे पाई पाई, जिसमें मुख्यमंत्री ने कहा घोटाले का मास्टरमाइंड था सपा सरकार का चहेता अफसर। विपक्ष को एहसास कराया कि यह हटने का नहीं डटने का वक्त। संविधान चेतना में भूमिका निभाए विधायक आनंदीबेन ने कहा। संविधान दिवस पर आयोजित विशेष सत्र में राज्यपाल का अभिभाषण। यूपी में 5 नए मेडिकल कॉलेजों की हरी झंडी। कंपनियों को 100 पेट्रोल पंप खोलने होंगे, केंद्र सरकार ने ईंधन क्षेत्र के लिए खुदरा नीति जारी की। प्रख्यात कार्टूनिस्ट सुधीर धर नहीं रहे, मंगलवार को सुबह दिल का दौरा पड़ने के बाद उनका निधन हो गया। बीमा पॉलिसी 1 दिसंबर से लेने पर दोगुनी राशि निकाल सकेंगे।
सेबी ने सीजी पवार से जानकारी मांगी। पूंजी बाजार नियामक सेबी में धोखाधड़ी से प्रभावित सीजी पवार से थापर और अन्य के कार्यकाल में वित्तीय अनियमितता से जुड़ी ऑडिट रिपोर्ट की जानकारी मांगी है। रिजर्व बैंक ने मुद्रा ऋण योजना से बढ़ते एनपीआर पर बैंकों को चेताया है। रूस से बड़ी मात्रा में कोयला खरीदेगा भारत। हाफिज को फांसी देने की मांग उठी, जिसमें जापान में 50 मानवाधिकार कार्यकर्ताओं ने पाक दूतावास के सामने किया प्रदर्शन। इंडिया करप्शन सर्वे 2019 के मुताबिक देश में साल भर में 10 फीसदी कम हुए भ्रष्टाचार के मामले। पाक सेना प्रमुख बाजवा के सेवा विस्तार पर सुप्रीम कोर्ट की रोक, जिसमें इमरान ने बाजवा के सेवा विस्तार की अधिसूचना वापस ली। ब्रिटेन के आम चुनाव में अगर विपक्षी दल लेबर पार्टी सत्ता में आती है तो पढ़ाया जाएगा ब्रिटिश राज्य में अन्यायों की कहानी। कार्टोसेट थ्री के लॉन्च की उल्टी गिनती शुरू, जिसमें उन्नत श्रेणी के बहुउद्देशीय सैटेलाइट कार्टोसेट थ्री के प्रक्षेपण के लिए 16 घंटे का काउंटडाउन शुरू। हम्बनटोटा बंदरगाह चीन को देना बड़ी भूल। तो आइए अब बात करते हैं दैनिक जागरण के संपादकीय पेज की। श्रीलंका को साधने की चुनौती नाम से लेख छपा है, जिसके लेखक हैं हर्ष बी पंत, जो कि लंदन स्थित किंग्स कॉलेज में इंटरनेशनल रिलेशंस के प्रोफेसर रहे हैं। लेखक कहना चाहते हैं कि श्रीलंका के राष्ट्रपति चुनाव में एक बार फिर राजपक्षे परिवार सत्ता के केंद्र में आ गया। श्रीलंका पोडजुना पेरमुना यानी एसएलपीपी के नेता गोताबाया ने अपने प्रतिद्वंदी यूनाइटेड नेशनल पार्टी के सजित प्रेमदासा को भारी मतों से हरा दिया, जिसमें उनकी जीत का अंतर दस पॉइंट दो पाँच प्रतिशत का था। हालांकि पूर्व राष्ट्रपति मैत्रीपाल सिरिसेना और पूर्व प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे पाँच साल पहले भ्रष्टाचार विरोधी मुहिम के पक्ष पर सत्ता में आए, लेकिन आंतरिक मतभेद और प्रशासन के नाकाम मॉडल से वह कुछ बेहतर नहीं कर पाए और फिर राजपक्षे युग की वापसी हो गई। श्रीलंका चुनाव में सुरक्षा का मुद्दा केंद्र में रहा है। साल के शुरुआत में ईस्टर के दिन आईएसआईएस द्वारा किए गए आतंकी हमले के बाद द्विपक्षीय देश में सुरक्षा को लेकर तमाम शंकाएं पैदा हो गई थी। उन भयावह हमलों से 260 से अधिक लोग मारे गए थे तो तमाम लोग घायल भी हुए थे। गोताबाया ने लोगों के इन आशंकाओं को अपने पक्ष में खूब भुनाया। उन्हें तमिल विद्रोहियों द्वारा छेड़े गए श्रीलंका के गृह युद्ध को समाप्त करने का श्रेय जाता भी है और ऐसे में अधिकांश मतदाताओं, विशेषकर बहुसंख्यक सिंहली तबके ने उन्हें सत्ता की कमान दे भी दी। ऐसे गोताबाया को बहुसंख्यक सिंहली की छवि महंगी भी पड़ सकती है, क्योंकि उन्हें अल्पसंख्यकों का समर्थन नहीं मिला है। ऐसे में यदि उन्हें राष्ट्रपति के रूप में अपना कार्यकाल पूरा करना है तो ध्रुवीकरण की इस खाई को पाटना होगा और इसी बीच अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्हें सहज भी होना पड़ेगा, क्योंकि एलटीटीई के दमन करने के दौरान वह मानवाधिकार के निशाने पर रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र ने श्रीलंकाई सुरक्षा बलों पर आरोप लगाया है कि गृह युद्ध के अंतिम चरण में उन्होंने चालीस हजार से अधिक लोगों को मौत के घाट उतारा।
यही वजह है कि उनके लिए चीन और भारत जैसी क्षेत्रीय शक्तियां कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। यह अच्छा है कि भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर गोताबाया से मुलाकात करने वाले पहले विदेशी उच्चाधिकारी रहे हैं। उन्होंने शुभकामना के साथ भारत आने का आमंत्रण भी दे दिया, जिसे राष्ट्रपति ने स्वीकार भी कर लिया। हालांकि चुनाव जीतने के बाद उन्होंने ऐलान किया था कि उनका देश किसी भी तरह से क्षेत्रीय शक्ति के खींचतान में शामिल नहीं होगा। यह उनके चीन के साथ कथित झुकाव का जवाब माना गया। गोताबाया के साथ सक्रियता बढ़ाने में भारत के झुकाव को सहज समझा जा सकता है, क्योंकि चीनी युद्धपोतों को कोलंबो बंदरगाह पर लंगर डालने की अनुमति रक्षा मंत्री गोताबाया ने ही दी थी। महिंद्रा राजपक्षे ने वर्ष 2014 के चुनाव में अपनी हार का ठिकरा भारतीय खुफिया एजेंसियों पर फोड़ा था। हालांकि सिरोसिन सरकार श्रीलंकाई विदेश नीति में चीन के असंतुलन को संतुलित नहीं कर पाई और चीन अपनी आक्रामक रणनीति से श्रीलंका में अपनी पैठ बढ़ाता रहा। अभी हाल ही में उसने एक युद्धपोत भी दिया है। चीन ने श्रीलंका में 11 अरब डॉलर के भारी भरकम निवेश की योजना भी बनाई है। श्रीलंका चीन की महत्वाकांक्षी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव परियोजना के साथ जुड़ा हुआ है और लगातार चीन श्रीलंका में बुनियादी ढांचा विकास पर निवेश भी कर रहा है। इसमें यूआईसी रिफाइनरी से लेकर कोलंबो सेंटर इत्यादि भी रहा है। चीन के कर्ज जाल में फंसने के खौफ के बावजूद यह सब हो रहा है। इसी कारण श्रीलंका को हम्बनटोटा बंदरगाह की लीज निन्यानवे वर्ष के लिए चीन को देने पर मजबूर होना पड़ा। हालांकि चुनावी घोषणा पत्र में गोताबाया ने एशियाई शक्तियों से समान दूरी बनाए रखने की घोषणा की है। अंत में लेखक कहना चाहते हैं कि अपने पड़ोस में चीन की बढ़ती धमक को लेकर रक्षात्मक होने के बजाय भारत को अपनी ताकत के दम पर दाव लगाना चाहिए और अपनी सभ्यता संस्कृति के कड़ियों का लाभ उठाकर श्रीलंकाई सरकार को ठोस आर्थिक विकास के लिए तैयार करना चाहिए। तो आइए अब बात करते हैं हिंदुस्तान के संपादकीय पेज की। रास्ता भी क्या बचा था नाम से लेख छपा है, जिसके लेखक हैं नीरजा चौधरी, जो कि राजनीतिक विश्लेषक हैं। लेखक कहना चाहते हैं कि जो दल वैचारिक रूप से दूर दूर दिख रहे थे, तीन दिनों के नाटक ने उनकी एकता को अचानक ही मजबूत कर दिया। इसी मामले में लेखक कहना चाहते हैं कि शिवसेना, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस का नया गठबंधन कितना स्थिर सरकार दे सकेगा, यह अभी देखना है। यह सही है कि विचारधारा और सियासत के नज़रिए से ncp, कांग्रेस और शिवसेना के काफ़ी मतभेद रहे हैं, फिर भी अगर ये तीनों दल एक साथ आ गए तो इसका श्रेय खुद भाजपा को ही जाता है। दरअसल maharashtra विधानसभा चुनाव के नतीजे के आने के बाद से ही तीनों दल आपसी विवाद सुलझाने में जरूर जुटे रहे और असहमत भी रहे, मगर शुक्रवार शनिवार की आधी रात की राजनीति ने उन्हें अचानक ही बदल दिया और वह एक हो गए। यह काबिले तारीफ भी है। और इसी क्रम में तीनों दल इतना मजबूत हो गए कि किसी पार्टी का एक भी विधायक डिग नहीं सका। यहाँ तक कि ncp के बागी विधायक, जिसकी संख्या 10 से 11 के आसपास थी, वह भी सरकार बनाने के आभास से दल के प्रति और मजबूत हो गया।
इस सरकार के टिकाऊ होने की संभावना इसलिए भी कही जा रही है क्योंकि शरद पवार और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे में आपसी समझ इन दिनों गहरी हुई है। तो इसका एक कारण चुनाव प्रचार के दौरान शरद पवार को प्रवर्तन निदेशालय ईडी से मिली नोटिस भी टर्निंग पॉइंट साबित हो गया। इसी नोटिस के बाद ncp सुप्रीमो भाजपा पर हमलावर हुए और मराठा अभियान, दिल्ली बनाम मुंबई की राजनीति, छत्रपति शिवाजी की तरह लड़ने का मादा आदि के आह्वान से चुनाव और भी दिलचस्प हो गया। मतदाताओं को भी एक नया विकल्प दिखने लगा। वहां बेशक सत्ता विरोधी रुझान नहीं था, मगर फिर भी लोग भाजपा शिवसेना सरकार से बहुत खुश नहीं थे। नतीजतन मतदाता ncp और कांग्रेस गठबंधन के पक्ष में भी गोलबंद हुए और दूसरी तरफ शिवसेना और भाजपा गठबंधन के मतभेद नतीजे के दिन ही जाहिर हो गए, जब devendra fadnavis की संयुक्त प्रेस वार्ता की मांग को शिवसेना प्रमुख ने खारिज कर दिया। इससे शरद पवार मराठा नेता के रूप में हावी होने लगे और अपने राजनीतिक कौशल का पूरा इस्तेमाल करते हुए हारी हुई बाजी अपने नाम कर ली। इस पूरे सियासी घटनाक्रम से सिर्फ devendra fadnavis को ही झटका नहीं लगा है, बल्कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए का अगुआ दल होने के नाते कुछ सवाल भाजपा को भी परेशान करेगा। जेपी नड्डा को क्या पार्टी का पूर्णकालिक अध्यक्ष बनाया जाएगा या पार्टी के स्तर पर अमित शाह कितने सक्रिय रह पाएंगे, अन्य राज्यों के साथी दल कितना दबाव बनाएंगे, क्या बिहार में ठोस गठबंधन आकार ले पाएगा? ऐसे बहुत से सवालों से भारतीय जनता पार्टी को काफ़ी गंभीरता से जूझना पड़ सकता है। कुल मिलाकर maharashtra के इस सियासी ड्रामे में शरद पवार विपक्ष के राष्ट्रीय नेता के रूप में उभरे हैं। राष्ट्र की नई राजनीति से कांग्रेस का एक अलग चेहरा उभर कर सामने आया है। उसने दिखाया है कि राज्यों में वह छोटे भाई की भूमिका ओढ़ने को तैयार है। अच्छी बात यह है कि वह तमाम साथी दलों को एक धरातल पर देखने लगी है। फिर क्षेत्रीय दलों को नेतृत्व सौंपने पर भी उसने हामी भर दी है। वह इस सवाल पर भी अब स्पष्ट रुख अपनाने लगी कि उसका मुख्य प्रतिद्वंदी कौन है और उसे किसके साथ समझौता करना चाहिए। रही बात shivsena की, तो उसके लिए उग्र हिंदुत्व की राजनीति अब आसान नहीं होगी। बहुत मुमकिन है कि वह उदार हिंदुत्व की वकालत करे जिसमें समग्रता की बात हो और जो किसी के खिलाफ न हो। रोजगार, कृषि संकट, अन्नदाताओं की मुश्किलों से जुड़े सवाल पर वह सबसे पहले आएगी। मराठा मानुस मुद्दे को अहमियत देगा, लेकिन अब किसी दूसरे समुदाय को आहत भी नहीं करेगा। और राकपा भी शायद इसी एजेंडे पर आगे बढ़ेगा। चाहे कुछ भी हो, सरकार तो शरद पवार ही चलाएंगे और अगर स्थानीय निकायों में यह गठबंधन एक साथ उतरेगा तो भाजपा के लिए कई मुश्किलें पैदा कर सकता है। Daily news analysis DNA programme में बस आज इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।